हेलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप लोग सब बढ़िया है हाल चार बढ़िया है तो पढ़ाई शुरू करें उससे पहले आपको करना क्या है अपना प्यारा से चैनल का वेलकम करिए और उसको सब्सक्राइब कर लिजे अगर आप पहले से हैं तब तो कोई बात नहीं अगर आ यहां पर आपको हर टॉपिक बहुत ही इजी वे में मिलता है और बहुत मज़ा ही आता तो देखो हम नाइन क्लास का चैप्टर पढ़ रहते हैं ग्रेविटेशन अपने ग्रेविटेशन में सारी चीजे हम लोग पढ़ चुके अब जो लास्ट चैप्टर का है पार्ट वह हम लो ने क्या पड़ाता है बोयनन सी वोयन फॉर्स ऑर्क मिढ dispraAll उसी से रिलेटेड वोह किसी लिक्विट में अब क्यैसे कररती है अब कुछिए स्टेंस हो जाति हैं कुछ फ्लोट करती हैं तो ऐसा लिए है कि हमारे कुछ सबस्टेंसविчए आपको फ्लोट वाटर भी है तो connection internet if leave इस दthenक इस्टेंस करेघे कि इसके पीछे साइइंस क्या मैं यहリ फ्लोट करती लिए रहते हैं और कुछ जींज़े डूब जाती है सब्सक्राइब करते हैं क्या है तो हम लोग normal language में तो हम लोग क्या कहते हैं heavy और lightweight ठीक तो यह तो हो गया जो हम normal हम लोग use करते हैं science में हम लोग इसको क्या कहते हैं अगर किसी substance की density उस substance से ज्यादा है माल लीजे आपने iron का block लिया है तो iron की density water की density से क्या है ज्यादा है इसका दीजन यही है कि हमारा iron का box water में sink हो जाता है और अगर देखा जाए वुट की density तो water से वो कम है इसलिए वुट का block हमारा बड़े इसली water में float करता है तो हमें पढ़ना है इसमें relative density आपका जो सबस्टेंस float कर रहा है और जिस flood में float कर रहा है तो इन दोनों के बीक जो relative density है जो relation है वही decide करता है कि हमारा substance float करेगा कि या फिर sink हो जाए तो पहले हम लोग यह समझते है कि relative density सबस्टेंस की जो सबस्टेंस किसी flood में float करवाना है माल लीजिए आपने यह box लिया है और यह लिया है flood ठीक है अब इसकी जो density होगी और इसकी भी कुछ density होगी क्योंकि यह density किसी भी substance की एक specific property है और यह हर substance की अलग अलग होती थी तो यह जो block है इसकी कुछ density होगी और यह जो flood है इसकी कुछ density होगी थी तो अगर हमारा यह block इसमें half हमारा क्या हो रहा है water में और half part इसका बाहर है और बड़े आराम से इसमें float कर रहा है तो इट मीन्स यह जो substance float कर रहा है यह block है इसकी density मालिए डीवन है और यह डीटू है तो डीवन इस लैस देन डीटू यानि कि block की density float की density से कम है अगर यह density कम होती है तो हमारा जो block होगा वो आधा पार्ट इसका पानी के अंदर हो जाएगा बहुत अराम से float करता है अगर यह density equal हो जाती है block की density जो हमने ली है block उसकी density अगर float की density के बराबर होता है तो हमारा block कुछ इस तरह से यह just float करेगा यानि कि यह पानी के अंदर पूरा आ जाएगा ठीक इस water surface के just नीचे क्या होगा हमारा block और उसके बाद यह float करेगा यहाँ पर यह float करेगा यहाँ पर क्या करेगा just float ठीक है just float करता है अब अगर हमारे block की density float की density से ज्यादा हो जाती है तब क्या होगा हमारा box पूरा अंदर आ जाएगा और यह float नहीं कर पहें क्या हो जाएगा sink हो जाए तो यह density में difference और float करने का दीच है यह तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहले से हैं तब तो कोई बात नहीं अगर आप नए हैं तो PCP Club फटा फट सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको हर टॉपिक बहुत ही easy way में मिलता है और बहुत मज़ा हली आता है तो देखो हम नाइन क्लास का फिजिक्स का चेप्टर पढ़ रहते हैं ग्रेविटेशन तो हमने ग्रेविटेशन में साली चीज़ें हम लोग पढ़ चुके अब जो लास्ट चेप्टर का है पार्ट वह है हम लोग ने क्या बॉप जाते हैं कुछ फ्लोट करती हैं तो ऐसा क्या रीजन है कि हमारे कुछ सब्स्टेंसे वॉटर में माली जेए अपका फ्लूट वाटर है तो कुछ चीज़े वाटर करती हैं कुछ उसमें सिंक हो जाते हैं तो आज हम लोग यही डिसकस करेंगे कि इसके पीछे साइंस क्या है इसका रीजन क्या है कि हमारे चीजे फ्लोट करती रहती है और चीजे डूब जाते हैं तो देखो कोई भी सबस्टेंस है हम लोग नॉमल क्या कहते है है आइरें वह water में sink हो जाता है नहीं swimming कर पाता है फ्लोर पी कर पाता है तो हम कहते है कि जो iron का box वो भार ही है ना wood का block यह हलका है तो हम लोग normal language में क्या कहते है heavy और light weight ठीक तो यह तो हो गया जो हम normal हम लोग यूज करते हैं साइन्स में हम लोग इसको क्या कहते हैं, अगर किसी सब्स्टेंस की डेंसिटी उस सब्स्टेंस से ज्यादा है, माल लीजए आपने आइरन का ब्लॉक लिया है, तो आइरन की डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से क्या है, ज्यादा है, इसका रीजन यही है कि हमारा आइरन का करता है तो हमें पढ़ना है इसमें रिलेटिव डेंसटी आपका जो सब्स्टेंस फ्लोट कर रहा है और इन दोनों के बीट जो डेंसटी है जो रिलेशन है वही DECIDE करता है कि हमारा सबस्टेंस फ्लोट करेगा कि या फिर SYNC होजाए विर तो पहले हम लोग यह समझते हैं कि dHAMकर्ट करता है फिर बाधे पड़ेंगा कि हम डेंस्टी है क्या तो देखो अगर हमारे सबस्टेंस की जो सबस्टेंस किसी flood में float करवाना है हमें माल लीजिए आपने ये box लिया है और ये लिया है flood ठीक है अब इसकी जो density होगी और इसकी भी कुछ density होगी क्योंकि ये density किसी भी substance की एक specific property है और ये हर substance की अलग-अलग होती ठीक तो ये जो block है इसकी कुछ density होगी और ये ये block इसमें half हमारा क्या हो रहा है water में और half part इसका बाहर है और बड़े आराम से इसमें float कर रहा है तो it means ये जो substance float कर रहा है ये block है इसकी density माल लिए डीवन है और ये डीटू है float की तो डीवन is less than डीटू यानि कि block की density float की density से कम है अगर ये density कम होती है तो हमारा जो block होगा वो आधा पार्ट इसका पानी के अंदर हो जाएगा बहुत अराम से float करता है अगर ये density equal हो जाती है block की density जो हमने ली है block उसकी density अगर float की density के बराबर होता है तो हमारा block कुछ इस तरह से ये just float करेगा यानि की ये पानी के अंदर पूरा आ जाएगा ठीक इस water surface ये just नीचे क्या होगा हमारा block और उसके बाद ये float करेगा यहाँ पे ये float करेगा यहाँ पे क्या करेगा just float ठीक है just float करता है अब अगर हमारे block की density float की density से ज्यादा हो जाती है तब क्या होगा हमारा box पूरा अंदर आ जाएगा और ये float नहीं कर पाएगा क्या हो जाएगा sink हो जाएगा जो हमारा block और जो float दोनों के बीच कुछ density का relation होगा तो उस relation को क्या बोलते है relative density हमें क्या पढ़ना है relative density तो relative density पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि what is density तो density क्या है mass of a substance कोई भी substance है उसका mass किसमें होना चाहिए यह per unit volume per unit volume के अंदर उस substance का जो भी mass है वो क्या होगी density तो density is going to क्या लिए केमरो mass upon volume ठीक है one meter का एक cube लिया ठीक है क्योंकि volume हमारी कैसी होती है three dimensional unit में माली आती है तो यह one meter का क्या है cube तो यह हो गया हमारा one meter cube का एक volume दिखा रहा दी इसमें हमने क्या फिल कर दिया water तो इस one meter cube में जितना भी water भरा होगा वो क्या हो जाएगा इसका mass तो mass upon यह volume तो हमारी water की density क्या जाती है thousand अब इसकी unit क्या होगी mass को हम लोग किसमें रेप्रेजेंट करते हैं kg में volume होगे आपका meter cube तो density की SI unit क्या हो जाएगी SI unit क्या हो जाएगी kg पर meter cube किसी भी substance का जो mass है वो पर unit volume में जितना भी है वो ratio हमारा क्या चलाएगा density स्टील है टीक है स्टील का जो mass है वो है 15,600 kg और यह किसमें प्रेजेंट है volume यहाँ पर है 2 meter cube यानि कि 2 meter cube के volume में जो हमारा स्टील का mass है वो दिया है 15,600 kg तो स्टील की density कितनी हो जाएगी mass अपन volume लिखेंगे तो 15,600 अपन 2 यह कितना है 274, 286, 00 kg पर meter cube तो हमारी स्टील की density आगई 7800 kg पर meter cube तो वो यह भी सब्स्टेंस है उसके पर unit volume में जितना भी mass present है वो उसकी density है यानि कि density अगर किसी सब्स्टेंस की जादा है तो वो ज्यादा heavy feel होगा क्योंकि माली यह इतने volume में किसी सब्स्टेंस का ज्यादा mass है तो ज्यादा heavy feel होगा इतने ही volume में किसी सब्स्टेंस का कम mass है तो वो lightweight feel होगी तो यह हो गई आपकी ऐसा unit किलो ग्राम पर मीटर क्योब अब अगर स्मॉल यूनिट की बात करते हैं तो लार्जर यूनिट हो गई कुछ सब्स्टेंस होते हैं हमारे जो स्मॉल यूनिट में हम लोग लेते हैं इतना ज्यादा नहीं होता है तो उनको हम लोग ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में मेजर कर लेंगे तो उनकी डेंसिटी हम किसमें ले लेंगे ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में अब यह जो डेंसिटी है ठीक है यह तो हमें सुझ जागे डेंसिटी क्या है की मारी इससी ट्रेश्टी पता चल जाएगी तो वह substrate हमारा water मे Vince काम आती है तो सथ्री ग्राइड करें है जादा होती है तो यह है वुष्ट सेंटी में एक्रहनी की स्थीड कल तो आप यह पूछा जारा question में कि क्या ये substance हमारा water में float कर पाएगा water की density दी है one gram per centimeter cube तो अब water की density थो हमें पता है तो हमें पता होना चाहिए substance की density अगर substance की density water की density से कम होती है तो हमारा substance क्या करेगा water आपने float करेगा otherwise sink हो जाया तो अब density निकालते है substance की m upon v से mass यह आपका 50 gram volume दिया है 20 centimeter cube तो यह आया आपका 2.5 gram per centimeter cube तो substance की density आपकी 2.5 gram per centimeter cube आई water की दिया है आपकी one तो यह क्या है 2.5 वन से ज्यादा है क्या होई आपकी यह जो substance की density है यह water की density से क्या होई ज्यादा है यानि कि हमारा यह जो substance है यह water में float नहीं करेगा क्योंकि यह water से ज्यादा heavy है density ज्यादा बतला water से ज्यादा heavy है तो यह तो हो गई आपकी density अब बात आती है relative density की density है तो relative density अगर हम किसी भी substance की निकालते हैं तो यह होता है relative density of substance is equal to density of substance upon density of water यानि कि water के relation में इसकी जो density है that is called relative density तो इसका formula क्या हो जाएगा relative density of our substance is equal to density of substance upon density of water अब माल लीजिए अब इसको हम आगे कैसे लिख सकते हैं density of substance density of water density is called to क्या होता है mass upon volume यानि कि mass substance का और mass और volume हो गया substance का upon mass of water upon volume of अब अगर हमने equal volume लिया है जो हमारा substance है जो water है दोनों का volume हमने equal लिया तो हमारा volume वाला part क्या होगा cancel हो गया क्योंकि हमने equal volume लिया है तो आपकर क्या बचा है याँपर mass of substance upon mass of water तो यानि कि relative density हमारी क्या हो गई अगर हमारे equal volume है equal volume लिया आपने substance का और equal volume आपने water की equal volume के ही हमने क्या लिया है substance का volume तो mass of substance upon mass of water of equal volume माल लिजिये हमने one meter cube हमने substance लिया है तो हम water भी कितना लेंगे one meter cube दोनों को volume सेम होगा तब हमारी relative density क्या हो जाएगी mass of substance upon mass of water अब जो relative density होती है इससे हमें पता सर जाता है कि हमारा substance किपना heavy है जैसे आपकी iron की आइरन की relative density आती है 7.8 अगर हम one meter cube iron लेते हैं और one meter cube water लेते हैं यानि कि दोनों हमने same volume लिया है तो हमारा जो आइरन है यह आता है 7.8 टाइम ज्यादा heavy यानि कि relative density हमारी कितनी आइरन के 7.8 जब हमने one meter cube water लिया और one meter cube ही हमने क्या लिया iron तो relative density आती है हमारी 7.8 तो it means आपका जो iron है वो water से 7.8 time क्या है उससे है है तो वाटर से हमारा iron कितना है है 7.8 time तो इससे हमारा वाटर से क्या है है तो relative density से हमें पता चलता है कि कोई भी substance हमारा water के compare में कितना जादा हैवी है और वो उसमें float करेगा कि नहीं करेगा जब हम equal volume लेने तभी अगर मालीजे आपने one meter cube का volume आपने water के लिया और iron का ले लिया half meter cube तो यह नहीं चलेगा आपको जितना volume water के लेना है और उतना ही volume substance के लेना है जिसकी relative density हमें measure करने है volume दोनों के same होने चाहिए तब हमारी relative density के आएगी सही value देगी तो relative density से हमें पता चलेगा कि हमारा substance water से heavy है या light और यह float करेगा कि नहीं ठीक है अब इसके based पर आप कुछ question करें ताकि यह चीज आपकी दिमाग में fit हो जाए जो आपने relative density निकाली थी इसमें क्या formula बना था आपका density of substance upon density of water ठीक है अगर equal volume होते थे हमारे दोनों ही substance के तो mass of substance और mass of जो water है वो है अब यहां पर देखे यह भी mass है उपर नीचे mass है तो दोनों ही unit क्या होंगी kg kg जो cancel हो जाएंगी तो relative density हमारा एक constant है इसकी कोई SI unit नहीं होती कोई भी unit नहीं होगी ठीक है SI unit नहीं होगी क्योंकि यह सारा क्या हो जाएगा cancel out कुछ बचेगा अब आपका question है relative density of silver दी है 10.8 यह आपको RD दे रखें density of water दिया है 1 into 10 to power 3 kg per meter cube हमें निकालने है silver तो relative density हमें दी है 10.8 हमें निकालने कि इसके silver की हमें पता है formula relative density is equal to density of substance upon density of water तो हम silver की density हमें जो निकालने हैं वो हम उपर रखें upon density of water 1 into 10 to power 3 तो यह क्या हुआ इधर cross multiplier density of silver कित्ती आ गई 10.8 to 10 to power 3 kg per meter cube simple सा question है relative density में पता है water की density दिया silver की हमने calculate कर दी है relative density के बेस पे देखें एक अलग सा question है इसमें आपके सारी चीजे clear हो जाए volume of a solid mass of 500 gram is 350 cm3 एक solid mass है उसका जो volume है लिया में 350 cm3 इस volume का जब हमने density of substance तो यह density is equal to क्या होता है m upon b ठीक मास हमें पता है 500 gram और volume पता है 350 तो यह आपका आए ऐस तो यहां से हमने डेंस की निकाल ली सबस्टेंस की क्या हो गई इतने volume में इतना मास है इसका अब पूछा जा रहा है मास वाटर डिस्प्रेस्ट बाइप इस ओलें तो देखो आज में प्रिंस्पल था उसमें हमने क्या पढ़ा था कि कोई भी सबस्टेंस जो वाटर डिस्प्लेस करती है जब उसमें सिंक होती है फ्लोट करती है तो जितना वाटर डिस्प्लेस करती है तो उस वाटर का वेट पराबर होता है हुआ उसमें बॉयन फोर्स लग रहा है ठीक यह तुमने पढ़ा था है और एक यहバイ principle कि कोई भी सब्स्टेंस का जो भी क्या होगा सब्स्टेंस का जितना मरा होता है वह अपने मालियूम 350 cm2 tutने ? या वाटर में लोटर करें दिप करेंगे तो दिष्प्लेई करगा अब खुदग को जगे जयताывать को जगे के पाली के याँ से कसे आई चाहिए उतने ही वालियूमर का वाटर क्या गलेगा बहार अटा देगा निकाल देगा और खुद वहाँ पर फिट हो जाएगा तो जो वॉल्यूम हमारे सब्स्टेंस का होता है उतना ही वॉल्यूम का वाटर क्या करता है वो डिस्पलेज करेगा ठीक है यह नहीं जितनी जगह चाहिए जितना हमारा वॉॉल्यूम है हम उतनी बना लिए और वहां पर फिट हो गया तो यारी की जूबब उनिवों होगा इस प्लेस किया जो बो कितना होगा 350 cm3 तो वार्टर जो डिस्प्लेस हुआ उसका वार्टर का डिस्प्लेस हुआ ठीक हमें निकालना है इसका थो फॉर्मूला होता है density square to mass upon volume हमें क्या निकालना है mass volume हमें पता चल गया और water की density यह आपको याद रखने पड़ेगे कुछ कुछ question में दी रहती है आपको यह याद रखने क्योंकि कहीं कई पर यह नहीं दियोगे तो अगर देखिए अगर बड़ी unit use हो रहे है तब water की density हो जाएगी 1 kg per meter cube 1 into 10 to power 3 ठीक है और अगर smaller unit की बात आती है तो हो जाएगा 1 gram per centimeter cube large unit में हो जाएगी 1 into 10 to power 3 kg per meter cube और smaller unit density क्या होगी 1 gram per centimeter cube तो यहाँ पर हमारी value सारी किसमें है centimeter grams में तो हम यहाँ पर क्या लेंगे 1 तो water की density वही 1 gram per centimeter cube मास हमें निकालना है volume जो displace हुआ है वो कितना होगा कितना volume substance का है वो उसमें dip होगा उतने ही जगे बनाने के लिए उतना water displace कर देगा जितना उस substance का volume था वो था 350 तो हमारा जो water displace हुआ उसका volume भी कितना हुआ 350 तो मास कितना आ गया 350 gram ठीक है तो water का मास हमें आ गया 350 ग्रैम अब निकालना यहाँ पर relative density अब देखो relative density पर हम क्या लेते हैं mass of substance upon mass of water कब जब उनका volume equal होगी तो volume यहाँ पर क्या है equal इसका भी 350 है और इसका भी 350 है तो हम relative density simple क्या रखेंगे mass of substance upon mass of water अब substance का मास कितना दिया है 500 water के कितना आया है 350 यह कितना आया 1.42 relative density कितनी आया आई आपकी 1.42 अब पूछा जा रहा है कि will it float or sink आपका जो यह substance था 500 ग्रैम का जिसका volume था तो यह water ने float करें करकी नहीं देखो अब यहाँ पे जो relative density आया है कितनी आया है 1.42 water की density कितनी होती है 1 ठीक है तो यहाँ पर सारी value हमारी किसमे थी gram per centimeter cube में तो इसमें हमारी water की density 1 होती है 1 gram per centimeter cube तो अगर relative density की value इससे ज़्यादा है यह हमारा float नहीं करेगा float नहीं करेगा और यह क्या हो जाएगा sink हो जाएगा अगर यह relative density water की density से कम आती तब हमारा substance क्या करता float करता तो आपको relative density के application भी समाझ में आ गए होगे हम किसी में substance की relative density volume के relation में निकालते हैं और अगर relative density water की density से ज़्यादा आती है तो वो substance ढूबना ही ढूबना है ठीक है अगर कम आती है तो वो अराब से float करेगा अब हमनों पढ़ेंगे the principle of floatation कोई भी object water में float करती है या sink करती है तो कब ऐसा होता है देखो आपको पता है ये माली ये कोई substance है ये रहा water तो जब water में कोई substance हम लोग in करते हैं तो क्या होता है एट तो इसमें इसका weight के कारण एक force लगे का weight जो है वो डाप water action में लगेगा ठीक है और जो इसमें बोयन force होगा वो इसमें किदा रखेगा आप 4 direction में उपर किदा तो अगर ये जो आपका बोयन force है और ये रहा weight अगर हमारा बोयन force इस weight से जो object का weight है weight के कारण जो लग रहा है force उससे अगर ये ज्यादा होता है तो हमारा object क्या होगा अराम से float करता रहीत अगर ये value इससे ज्यादा हो गए तो weight के कारण जो force है ज्यादा है और वोयन force कम है तो हमारा object दूब चाएगा और अगर just equal है तो ये balance भनने भ़गा और हमारा object इधर पर आनके क्या होता रहाए? प्रोट करता रहाए, ठीक. यह तो हो गई हमारी अलग पहाने. Rs. मिढी तीन ने क्या कहा था? कि कोई object का जो weight है, किसी भी object का. तो Rs. मिढी तीन ने क्या कहा था? कि कोई object जो water को displace करता है, हमारा जो displaced water था उसका जो weight था उतना ही क्या था? buoyant force यानि कि किसी भी object पे जो buoyant force लग रहा था उसकी value किसके बराबर थी? जो water displaced हुआ था उसके weight के बराबर है तो इससे क्या निकली कहानी से क्या निकला confusion है? कि कोई भी substance है तो वो water कितना displaced करेगा? अपने weight के बराबर यानि कि जितना object का weight होगा उतना ये water displaced करेगा और ये displaced water का जो weight है उतना ही क्या होता है? उसपे buoyant force लगेगा अगर हमारा object float कर रहा है तो उस time ये जितना water displaced कर रहा है उसका जो weight होता है वही हमारा buoyant force था तो यहां से यह निकला कि जो object का weight है जितना इसका weight होगा उतना ही इस पर क्या लगेगा buoyant force और उतना ही यह water displaced करेगा यानि कि weight of substance is equal to weight of displaced water और equal to buoyant force फिक यह तीनों चीज़े क्या है बराबर जितना substance का weight है उतना ही water displaced करेगा और उतना ही उस पर buoyant force लगेगा यसे यह 2 kg है तो जो यह water displaced करेगा वो भी 2 kg होगा तो यह कितना हो जाएगा weight जब निकालेंगे तो कितना आजाएगा 2 x 10 g की value multiply करेंगे mg से यानि कि 20 तो buoyant force हमारा कितना हो जाएगा 20 newton तो यह है floatation का principle तो यानि कि weight substance का buoyant force से क्या होना चाहिए कम हो या फिर बराबर हो तब तो हमारा object float करता रहेगा अब जैसे आपकी ship वह गेरा होती है तो जब यह water में float करती है तो क्या करती है जैसे इसे weight बढ़ता जाएगा तो यह क्या करेगा water जैसे displaced हो रहा है वह क्या होगा उसका weight बढ़ता जाएगा और इसमें लगने वाला buoyant force भी क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा और हमारी boat swimming करेगा अराम से float करेगा लेकिन एक लिमिट कर अगर इसके border कर water आ गया तब क्या होगा water इसके अंदर जाए लगेगा और तब हमारी boat sink हो जाएगा तो किसी भी object को float करने के लिए क्या चाहिए कि वह अपने weight के बराबर water को displace करे तब ही वह क्या करेगी तो आपने principle of float बढ़े अच्छे से समाद दिया तो आज आपने क्या पढ़ लिया क्या पढ़ा principle of float पढ़ लिया relative density density और relative density के क्या application है ठीक ये सारी चीज़े clear हुए तो जो आपका chapter है gravitation physics का ये पूरा complete हो चुका है अगर आपने सारे वीडियो देखें हैं तो आपको chapter पूरा समझ में आ गया होगा बाई चांज कुछ queries हैं तो आप comment section box पर लिखें और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करें और share करें PCB club channel subscribe कर लिजिए और bell icon प्रेस करना बिल्कुल मझ भूलिएगा तो नेक्स वीडियो आने तक अपना खिया लखिएगा बाई